जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, जिम डाल्टन साहब ने अपनी first book mind over markets में पूरी की पूरी किताब दो चीजों पर लिखी हुई है, एक बैलेंस और एक एक्सेस। एक तरह से आप ऐसे समझ सकते हो कि मार्केट या तो कंसोलिडेशन में होगा या फिर भाग रहा होगा। जब मार्केट भाग रहा होता है तो उसको भगाता कौन है? अपना ऑपरेटर। जब ऑपरेटर को बहुत जल्दी होती है, जब वो बहुत एग्रेसिवली मार्केट को भगा रहा होता है दोस्तों, तो वो मार्केट में छोड़ता है single prints. वो single prints आपको मंथली में भी देख सकते हैं, वीकली में भी देख सकते हैं, डेली में भी देख सकते हैं। सो, इस वीडियो में दोस्तों अपन उन single prints को समझने की कोशिश करेंगे, उनका क्या मतलब होता है वो समझने की कोशिश करेंगे, डीप डाइव करने की कोशिश करेंगे, because market profile के बेसिक्स आप लोग को ऑलरेडी आते हैं। ये दोस्तों एडवांस कॉन्सेप्ट है और एडवांस कॉन्सेप्ट में हमेशा कुछ जो एक्सेप्शंस, एक्सेप्शंस होते हैं वो समझ में आना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो single prints कौन-कौन से रिलायबल हैं, किस एक्सटेंट तक रिलायबल हैं और कौन सा सिंगल प्रिंट यूज करके ऑपरेटर अपन को धोखा देता है। Because जैसे सोनम गुप्ता बेवफा हुई थी, वैसे कभी-कभी ऑपरेटर भी बेवफा हो जाता है। तो दोस्तों आइए वीडियो देखते हैं। To convey some of the topics जो कि मैं सीटीसी में इंक्लूड इसलिए नहीं कर पाता because time constraint रहती है। Time constraint, entertainment constraint, engagement constraint, value constraint and commitment constraints, ये जो चार पांच तरह की कंस्ट्रेंट्स होती हैं उसको दिमाग में रखते हुए not everything can be included in the program. Having said that, let's get started with the motto in which I strongly believe, that is जो आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा है, उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगाः। In other words, nothing will work unless you do. Having said that, let's get started. So दोस्तों जो आज का टॉपिक है, टॉपिक का नाम है single prints market profile series में ये I would say not basics, not intermediate, this is, this would be like advance topic. और ये टॉपिक मतलब एडवांस इसलिए नहीं है because topic complex है, टॉपिक कॉम्प्लेक्स नहीं है। आप लोग की अंडरस्टैंडिंग की कैपेसिटी के हिसाब से ये एडवांस्ड, मॉडरेट या not so much so so सा लगेगा आपको। तो single prints दोस्तों इसलिए मैं इनको इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस देता हूं because single prints जो होते हैं ना वो ऑपरेटर की मतलब जो मार्केट मूवर्स होते हैं जिनको अपन स्मार्ट मनी और इंस्टीट्यूशंस, बिग बैंक्स और मार्केट मेकर फॉरेक्स वाले बोलते हैं, और uh, अपनी देसी भाषा में ऑपरेटर हो गया। तो ऑपरेटर को जब मार्केट किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कराना होता है ना तो वो एग्रेसिवली मूव कराता है। जो लॉन्ग टर्म मनी है ना दोस्तों वो मार्केट को एग्रेसिवली मूव कराती है because उनको प्राइस अनफेयर सा लगता है और वो अनफेयर प्राइस पे जितनी ज्यादा पोजीशन एक्यूमुलेट या बिल्ड कर सकते हैं उतनी ज्यादा पोजीशन वो एक्यूमुलेट या बिल्ड करने की कोशिश करते हैं in shortest span of time.
इसका मतलब ये हुआ कि जो ऑपरेटर है वो बहुत कम टाइम में बहुत बड़ी पोजीशन क्रिएट करने की कोशिश करता है। इसका मतलब कि वो लार्ज अमाउंट में एग्रेसिव मार्केट ऑर्डर्स मारता है, जिसकी वजह से प्राइस बहुत एग्रेसिवली रिजेक्ट होता है, या तो ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ। प्राइस अगर बहुत कम टाइम में बहुत ज्यादा डिस्टेंस मूव करेगा तो कैंडल स्टिक्स के फॉर्म में एक बड़ी सी कैंडल बनेगी ऊपर या नीचे की, और Market Profile के फॉर्म में एक बड़ा सा टीपीओ बनेगा, बड़ा सा पीरियड बनेगा, बेसिकली प्रोफाइल बनेगी, और उसमें प्राइस का एक्सटेंशन अपन को टेल के फॉर्म में या एक्सेस के फॉर्म में या गैप के फॉर्म में या single prints के फॉर्म में या स्पाइक के फॉर्म में दिखता है। तो ये जो पाँच मैंने नाम लिए, ये सारे के सारे एक ही चीज को डिनोट करते हैं, that is aggression by smart money, aggression by operator. तो इन single prints को दोस्तों डिकोड करना और अपने मार्केट कॉन्टेक्स्ट में इंक्लूड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये single prints किनके लिए काम का नहीं है मैं पहले से बता देता हूं, सो that कि आप लोग का आगे का जो टाइम है वो वेस्ट ना हो। तो मैं अभी से बता देता हूं किन लोगों को इस सेशन में नहीं रोकना चाहिए। वो लोग जिनको लगता है कि अगर उनको कोई एक स्ट्रेटजी मिल गई तो वो प्रॉफिटेबल हो जाएँ, ऐसे लोग कृपया आप सेशन से चले जाएँ। ये सेशन आपके काम का नहीं है, ना ही मैं आपके काम का हूं, ना ही मेरा चैनल टेलीग्राम चैनल आपके काम का है। सेकंड चीज, जिनको ये लगता है कि मार्केट अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करने का कोई हैक होता है, कोई सीक्रेट होता है, कोई सीक्रेट फॉर्मूला होता है या इक्वेशन होती है, आप लोग भी जा सकते हैं। <laughs> बिकॉज ऐसा सीक्रेट पहली बात अगर होता तो अब तक आ चुका होता, और अगर वो अगर आ चुका है तो वो सीक्रेट नहीं है, और अगर नहीं आया है तो आगे भी नहीं आएगा बिकॉज वो सीक्रेट है। तो अगर ये चीज समझ में आती है तो आप कृपया करके जा सकते हैं, अपना टाइम रिस्पेक्ट करें। सो बेसिकली शॉर्टकट्स वाले लोगों के लिए आज का सेशन बिल्कुल नहीं है, ना मैं हूँ ना मेरे एफर्ट्स हैं। ये जो ऑपरेटर्स होते हैं इनके बारे में बहुत सारी किताबें, बहुत सारी थ्योरीज एग्जिस्ट करती हैं। तो ये जो चीज जो आज single prints अपन लोग करने वाले हैं ना दोस्तों, ये स्मार्ट मनी के यानी कि ऑपरेटर जब एक्सेस क्रिएट करता है, व्हेन स्मार्ट मनी और operator is ready to move the price out of balance, तो जब वो एक्टिविटी कर देता है, मतलब कि बैलेंस से बाहर निकल जाने के बाद वो क्या करता है और उसका फ्यूचर मार्केट कॉन्टेक्स्ट में क्या फर्क पड़ता है, वो अपन लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। सो, क्यों सीखना चाहिए? सबसे पहली बात, it will, it will help you track operators activity, जो कि अपने लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, because operator is the person who moves the market. Simple. इस मनी मार्केट के जंगल में अगर कोई एक एलिफेंट है, दैट इज ऑपरेटर, वो जिस डायरेक्शन में चल रहा है उसी डायरेक्शन में उसके साथ साथ उसी के फुटप्रिंट्स फॉलो करते हुए चलना होता है अगर आप जंगल में टिकना चाहते हो। और सेकेंड चीज क्या बेनिफिट है, this helps you build market context. तो मार्केट कॉन्टेक्स्ट दोस्तों वो चीज है जो आपको बताती है कि किस तरह के मार्केट में किस तरह की स्ट्रेटजी लगानी है। क्यों इंपॉर्टेंट है? सबसे पहली चीज, single prints are evidence of presence of operators या एग्रेसिव ऑपरेटर एक्टिविटी।
तो ये चीज अगर ऑब्वियस नहीं थी दोस्तों, इस चीज को आप लोग लिख लो। ऑल राइट दोस्तों, इसमें ये जो मतलब single prints है ना, ये ऑपरेटर की एग्रेसिव ऑपरेटर की प्रेजेंस का एविडेंस होता है। कहीं पर सिंगल प्रिंट दिख जाए वहां पर एग्रेसिव ऑपरेटर बैठा हुआ है, this you know for a fact. अगर ऑपरेटर ने कहीं पर एग्रेशन दिखाया है, इसका मतलब जो ऑपरेटर है ना दोस्तों, वो मार्केट को डायरेक्शनली किसी एक तरफ ले जाने के लिए तैयार बैठा है, वो कसम खा के आता है। तो इसलिए such an operator has a strong directional conviction, meaning जिस डायरेक्शन में सिंगल प्रिंट आया होगा उस डायरेक्शन में मार्केट के कंटिन्यू करने के बहुत हाई चांसेस होते हैं। मतलब अगर मान लो कि सिंगल प्रिंट डाउनवर्ड डायरेक्शन में आया है तो मार्केट के नेक्स्ट डे या कमिंग सेशंस में डाउनवर्ड कंटिन्यू करने के चांसेस काफी हाई होते हैं। फिर उसके बाद यही market tends to continue in the direction of single prints, I just said this. फिर उसके बाद ये जो single prints है ना, they often times stop the price multiple times. मतलब कि ये जो single prints हैं ये often times, not always, market में कुछ भी ऑलवेज नहीं होता, तो ये मोस्ट ऑफन टाइम्स जो प्राइस को होते हैं ना, मल्टीपल टाइम्स सपोर्ट या रेजिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। तो ये एक ऐसा सपोर्ट या रेजिस्टेंस होता है जो मल्टीपल रीटेस्ट तक वैलिड रहता है। फिर जो single prints हैं उसके other variations are like gaps and spikes. तो स्पाइक्स पर वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। गैप को लॉन्ग टर्म एक्सेस वाले वीडियो में कवर कर रखा था, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। They are, तो गैप और जो स्पाइक्स होते हैं वो सिमिलर प्रॉपर्टीज को डिनोट करते हैं। तो ये जो 50% रूल है ना, वो दोस्तों इस गैप में या स्पाइक में या single prints में, लॉन्ग टर्म एक्सेस में, टेल में, इन सब चीजों में अच्छे से काम करता है। तो ये 50% रूल is critically important. ये आप लोगों के लिए एक तरह से मतलब परमानेंट वैल्यू एडिशन है, बिकॉज, uh, ये टाइमलेस है। ये मतलब आज से सौ डेढ़ सौ साल पहले भी काम कर रहा था और आने वाले सौ डेढ़ सौ साल तक, तीन सौ साल तक भी काम करेगा। तो 50% रूल जो भी है आपके आर्सेनल में हमेशा होना चाहिए। अच्छा, अब single prints कैसे दिखते हैं चार्ट में और, uh, उसको किस तरह से यूज कर सकते हैं, किस तरह से उस पर मार्केट कॉन्टेक्स्ट बिल्ड कर सकते हैं, सीधे प्रैक्टिस करते हैं। क्या होता है अपन को ऑलरेडी पता है, सिंगल प्रिंट कैसा दिखता है अपन को ऑलरेडी पता है, नहीं पता है अभी दिखा देता हूं, और, अ, बस उसको यूज कैसे कर सकते हैं वो सीखना है। तो स्टार्ट करते हैं, लेट्स ट्रेन द आईज। पहला एग्जांपल है पच्चीस, 25 जनवरी का। Single prints दोस्तों क्या होते हैं, ये जैसे आप लोग को दिख रहे हैं ना, ये जैसे, अ, this is twenty third of, uh, January, तो ज-, जिस दिन राम मंदिर का कॉन्सेक्रेशन हो गया उसके नेक्स्ट डे गैप अप देके और फिर बढ़िया सा सेल ऑफ हुआ था, सेंटीमेंट का सेल ऑफ हुआ था, एग्रेसिव सेल ऑफ हुआ था। तो ये जो सी पीरियड आप लोगों को दिख रहा है ना, 1 2 3 4 5 6 7, ये जो single prints हैं इनके ना तो लेफ्ट में कुछ है ना राइट में कुछ है, these are called single prints. ऐसे ही सिमिलरली ये ई में है, 1 2 3 4 5 6 7 और जितने भी 7 8 हैं ये single prints. तो इनको दोस्तों बोलते हैं आप लोग single prints. तो अब ये तो हो गया single prints की यहाँ पे ये single prints क्यों बना हुआ है, बिकॉज यहाँ पर ऑपरेटर ने एग्रेसिव सेल ऑफ किया हुआ है। अब ये जो यहाँ पर गैप है, तो डाल्टन साहब अपने जो है ना वो गैप को ऐसे बोलते हैं कि मतलब प्रीवियस डे का हाई और लो और, अ, नेक्स्ट डे का हाई और लो, उनके बीच में जो गैप है, क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से नहीं देखते वो। तो ये इस चीज को वो गैप बोल रहे हैं। अब गैप क्या है? ओवरनाइट रिजेक्शन ऑफ प्राइस। कुछ तो रातों रात हुआ जिसकी वजह से प्राइस इतना ऊपर खुला, और this is what rejection of price. अगर ये रिजेक्शन वैलिड नहीं है, अगर ये इमोशनल रिजेक्शन है, कुछ तो हुआ कि एकदम से अचानक मार्केट ऊपर खुल गया लेकिन फिर उसके बाद मार्केट रिकवर कर गया, जैसे कि 2000 ट्रंप कब जीता था, 16 में, 15 में, जब भी जीता था। तो ट्रंप जब यूएस में इलेक्शन जीता था तो ट्रंप की victory was suppose to be considered very bad for the economy. तो मार्केट तगड़ा वाला गैप डाउन दिया था और, अ, तगड़ा वाला गैप डाउन दिया था, और उसके बाद फिर पता चला कि नहीं यार ट्रंप इतना बुरा नहीं है, वो बैंक्स वगैरह को और फाइनेंस सेक्टर को और जो भी, अ, वो अच्छा सा बूस्ट करेगा, और वो उसने कॉर्पोरेट टैक्स कट वगैरह भी अनाउंस कर रखा था अपने मैनिफेस्टो में। तो मार्केट ने जितना गैप डाउन दिया था वो पूरा का पूरा रिकवर कर गया था। तो मतलब इसका मतलब ये था कि वो जो गैप डाउन था वो बस सेंटिमेंटल और इमोशनल बेस्ड था और उसका कोई फंडामेंटल रीजन नहीं था। तो ऐसे जो गैप्स होते हैं वो फिलअप होते हैं, लेकिन अगर कोई गैप क्रिएट हुआ है और वो फिल नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या समझोगे आप लोग दोस्तों, कमेंट करके बताओ। अगर गैप है और गैप तुरंत फिल नहीं हो रहा है तो इसका क्या मतलब होगा? सो, आप सभी लोगों ने जो आंसर दिए almost all of them are correct कि अगर दोस्तों प्राइस ने गैप अप दिया है और वो गैप अगर फिल नहीं हो रहा है, इसका मतलब higher prices are being accepted. Higher prices are being accepted का मतलब एक तरह से ऐसा हो गया कि हायर प्राइसेस मार्केट में एक्सेप्ट हो रहे हैं, इसका मतलब प्राइसेस ऊपर और जाने के लिए तैयार है। सो द फैक्ट दैट ये गैप जो है वो खुलने के बाद तुरंत फिल नहीं हुआ इज द एग्जैक्ट रीजन की जो यहाँ पर ऑपरेटर है वो सुपर एग्रेसिव है। तो दोस्तों जब गैप अप हुआ, कंटिन्यू करने की कोशिश, फिर कोशिश नाकाम सी हुई, वापस आया, लेकिन फिर वो गैप को फिल नहीं किया। नेक्स्ट डे उसने फिर से कोशिश की, फिल नहीं किया। दो दिन तक जो भी बंदा यहाँ पर सेल कर रहा था, कहाँ पर सेल कर रहा था, मैं आप लोग को मार्क करके दिखाता हूँ। एक तो ये एरिया जहाँ पर सेलर बैठा हुआ था, इनफैक्ट सेलर को ऐसे बनाते हैं, जो यहाँ पे सेल कर रहा था समवन, और ऐसे ही कोई यहाँ पे सेल कर रहा था। अब हमें कैसे पता यार यहाँ पे कोई सेल कर रहा है? Single prints है। सिंगल प्रिंट का मतलब क्या है? Aggressive operator activity. अब अगर यहाँ पर ऑपरेटर एग्रेसिव है तो ठीक है, नेक्स्ट डे इधर की जो एग्रेसिव एक्टिविटी है वो उसने साफ कर दी है, काइंड ऑफ डिमिनिश कर दी, ये वाली बची हुई है। अब नेक्स्ट डे गैप अप हुआ, अब इधर पे गैप अप हुआ, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो world wide positive bullish sentiment आया।
उस बुलिश सेंटीमेंट के चक्कर में बाइंग शुरू हो गई। फिर अपना जो काउंटर वाला ऑपरेटर था उसने देखा, अरे ना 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 भाई, मैं यहाँ पे सेल कर रहा हूं, इधर पे मैं मुझे सेल करना है। उसने यहाँ पे सेल करना स्टार्ट किया और सेल करना स्टार्ट किया, बायर्स हारे। तो बायर्स अगर हारे तो सेलर कहां तक जाएगा? बायर्स को उनके घर तक छोड़ के आएगा। बायर्स का घर यहां पर है इस गैप में। तो सेलर ने कोशिश की लेकिन वो कोशिश नाकाम रही। अच्छा, नेक्स्ट डे फिर से सेलर ने कोशिश की और फिर से वो कोशिश नाकाम हुई। तो दो दिन जब लगातार मेहनत करने के बाद वो कोशिश उसकी नाकाम हो गई, सारे जितने भी सेलर फाइट मार सकते थे सबने जब फाइट मार ली, उसके बाद क्या हुआ? Price was ready to move. और प्राइस एक बार ऊपर भागा तो फिर उसके बाद ये फिर ऊपर निकल गया लंबे से। फिर उसके बाद कुछ चेंज हुआ, उसके बाद दोबारा ट्राई किया, करते करते फिर देखो अब यहां पे हाइंडसाइट में अगर आप देखो दोस्तों तो पहले टॉप पर सपोर्ट दिया, फिर एक टीपीओ नीचे झांका, फिर दो टीपीओ नीचे झांका, फिर उसके बाद यहां पर फिर वो टच करने आया था। And on eighth of February I was in live trading session with my coaches, वहां पे मैं उनको बोल रहा था कि दोस्तों सिंस इस गैप में जो प्राइस है वो ऑलरेडी एंटर कर चुका है, यहां पर नहीं रुकेगा, वो मिड पॉइंट तक आएगा और मिड पॉइंट अगर उसने क्रॉस कर दिया तो फिर वो आर पार जाएगा। तो यहां पे सपोर्ट लेके थोड़ा सा टाइम पास किया, फिर मिड पॉइंट भी आया, मिड पॉइंट क्रॉस किया और वो आर पार भी किया। और मिड पॉइंट का फंडा वही सिंपल 50% डिस्काउंट वाला रूल, और उसका क्या लॉजिक है मुझे नहीं पता, बस काम करता है इतना पता है। तो 50% क्रॉस हो गया, इसका मतलब है कि जो गैप है वो पूरा फिल होने वाला है, और गैप अगर पूरा फिल होने वाला है तो फिर उसके बाद यहां पे फिल किया, फिर उनको यहां पर अब ये गैप किसने क्रिएट किया है? स्ट्रॉन्ग डायरेक्शनल कन्विक्शन वाले ऑपरेटर ने। अच्छा, हमें कैसे पता कि उस ऑपरेटर का स्ट्रॉन्ग डायरेक्शनल कन्विक्शन है? बिकॉज अगर ये गैप फर्जी होता तुरंत उसी दिन जिस दिन गैप बना था ना उसी दिन फिल हो जाता। बट द फैक्ट दैट ये गैप जो है एक दो तीन चार पांच छह सात दिनों तक टिक गया, आठवें दिन टेस्ट करने आ रहा है, इसका मतलब कि यहां पर किसी तगड़े बंदे ने बाइंग की है, उसने तीन दिनों तक इस गैप को डिफेंड किया है, पोजीशन क्रिएट की है और यहां पर वो पोजीशन को डिफेंड करने के लिए तैयार बैठा हुआ है। उसने अगले पांच दिनों तक और यहां पे पोजीशन क्रिएट की और अब मार्केट ऊपर जाने के लिए तैयार है। अब दोस्तों अगर बायर किसी चीज को डिफेंड कर रहा है, किसी लेवल को डिफेंड कर रहा है, कोई यहां पे मुझे गेस करके बता सकता है कि वो प्राइस को कहां तक लेके जाएगा? Just give me random guess कि अगर कोई पर्टिकुलर एरिया बायर अगर डिफेंड कर रहा है तो फिर इसका मतलब कि सेलर हार गया, सेलर अगर हार गया तो बायर जो है प्राइस को कहां तक लेके जाएगा? Any idea?
तो जैसा आप लोगों ने बोला है, in in a nutshell all of you are saying the almost same thing कि अगर सेलर कहीं पे हारा है और बायर अगर सेलर को दौड़ाएगा तो वहां तक लेके जाएगा जहां तक क्या एलवीएन है, या फिर, अ, किसी ने वर्जिन पीओसी बोला, प्रीवियस स्विंग हाई बोला, रेजिस्टेंस बोला, इंबैलेंस बोला, एक्सेस बोला, ले देके बेसिकली आप लोग यही चीज बोलने की कोशिश कर रहे हो कि बायर अगर जीता है तो सेलर को वहां तक दौड़ा के लेके जाएगा जहां पर बायर लास्ट टाइम हारा था। तो वो अब इसको दौड़ा के लेके जाएगा और बायर लास्ट टाइम कहां पर हारा था, या तो ये गैप या फिर यहां कहीं का सिंगल या एक्सेस, तो वहां पर उसने अटेम्प्ट कर रखा है। अगला एग्जांपल चूज करते हैं दोस्तों, फर्स्ट ऑफ, uh, दिसंबर। अच्छा ये इलेक्शन वाला, हाँ हाँ, अरे ये प्यारा एग्जांपल है। सो, अब यहाँ पे दोस्तों जैसे वो इलेक्शन का, ट्रंप वाले इलेक्शन का एग्जांपल दे रहा था, किसी ने बोला 2016 का टाइम था वो। सो, इधर पे अब, अ, जो भी स्टेट इलेक्शंस हुए थे उसमें यूनानिमस तरीके से बीजेपी जीती ती, तीन स्टेट में, चार स्टेट में, जो भी था रिजल्ट, उसकी वजह से मार्केट में यूफोरिया आया, बढ़िया सा गैप अप हुआ। अब अगर ये गैप अप अनजस्टिफाइड होता, अगर ये गैप अप एकदम इमोशनल होता और इसका कोई लॉजिक नहीं बनता जीतने इतने बड़े गैप अप का, तो इन्वेस्टर्स लॉन्ग टर्म की जो मनी है, अपनी जो ऑपरेटर्स हैं वो क्या करते, इस हायर प्राइसेस को यूटिलाइज करते और सेल ऑफ करके इस गैप को फिल कर देते। और उन्होंने क्या किया, देखो यहाँ पे मार्केट खुला, रिजेक्शन लिया, यहाँ पर उन्होंने A B C D E period तक, पहले पांच पीरियड तक उन्होंने क्या किया, वेट किया कि भाई सेलर आ जाए, आ जाए, आ जाए। सेलर नहीं आया तो फिर बस फिर जय बजरंग बली, संजीवनी बूटी मिली गई थी, लेके भगा के ले गया मार्केट को कहां तक, ग्यारह सौ पॉइंट का तो यही क्या कहते हैं मूव है। और अगर गैप को मिला लो लगभग साढ़े तीन सौ, तो ऑलमोस्ट पंद्रह सौ पॉइंट का मूव है ये। तो ये डेढ़ हजार पॉइंट का मूव एक दिन में हो गया था। अब दोस्तों यहां पर जो चीज हुई वो तो ठीक है, वो सबको दिख रही है, जो चीज नहीं हुई ना उस पर ध्यान देना होता है। वहीं पर मतलब जो चीज होनी चाहिए थी लेकिन नहीं हुई, वो आप लोग को स्ट्रांग, मतलब एक तरह से ऐसे बोलो कि भीड़ से आगे ले जाएगी, that will give you edge over the sheeps. तो यहां पर गैप अगर हुआ है, प्राइस आउट ऑफ बैलेंस है, बैलेंस में वापस आना चाहिए। ये बाकी जो क्या कहते हैं बड़े बड़े कॉलेजेस से जो इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स वगैरह की डिग्री लेके आते हैं ना, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ये गैप फिल होना चाहिए। तो ठीक है, वो गंवार लोग हैं, वो इकोनॉमिस्ट इसीलिए है बिकॉज वो trading नहीं कर सकते, बिकॉज उनके पास उतनी मार्केट अंडरस्टैंडिंग नहीं है। उनके जो फाइनेंशियल और, uh, फोरकास्टिंग मॉडल्स हैं वो 200-300 साल पुराने हैं और उसमें ह्यूमन इनएफिशिएंसी जो है फैक्टर इन नहीं होती। तो उनके हिसाब से गैप फिल होना चाहिए, लेकिन ये गैप फिल नहीं हुआ। अब ये गैप फिल नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ, market is super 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 strong. अब यहां पर सुपर स्ट्रांग मैं क्यों बोल रहा हूं, बिकॉज इतना बड़ा गैप था, इतने बड़े गैप के और ज्यादा जल्दी फिल होना चाहिए था, बट नहीं हुआ। Bigger the gap, bigger the directional conviction, bigger the rejection is stronger the directional conviction, bigger the excess stronger is the directional conviction. सारी चीजें ले दे के एक ही बात बोल रही है। अब ये गैप अगर यहाँ पे फिल हो, मतलब क्रिएट हो गया, मार्केट कंटिन्यू कर गया, तो फिर उसके बाद घूम फिर के जब भी सेंटिमेंट चेंज होगा, सेंटिमेंट कहां पर चेंज हुआ, जब एचडीएफसी ने बेकार से रिजल्ट दिए। अब एचडीएफसी ने बेकार से रिजल्ट दिए तो फिर कहां पे सपोर्ट ले सकते थे वो, जहां से बाइंग स्टार्ट हुई थी, उस गैप पर। गैप पे उन्होंने सपोर्ट लिया, देखो खुला और उन्होंने मॉर्निंग में वहीं पे सपोर्ट लिया, बाउंस बैक किया, आफ्टरनून में फिर से ट्राई मारा, फिर आफ्टरनून में ट्राई किया लेकिन फिर से सपोर्ट ले लिया, फिर उसके बाद नेक्स्ट डे फिर से ट्राई किया दोस्तों, फिर से ट्राई किया, कहां सपोर्ट लिया, वहीं पे सपोर्ट लिया। फिर जब वो अपनी राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो गई उसके बाद फिर उन्होंने सेल ऑफ करके eventually they decided to fill this gap, और एक बार 50% क्रॉस कर दिया तो फिर पूरा गैप आर पार किया, उसके नीचे भी गए, और उसके बाद ये जो गैप जो कि स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन बना हुआ था, that start, that started acting as a what, resistance. Next example दिखाता हूं, ninth of January, okay ninth January, हाँ ओके। <laughs> एक्चुअली क्या होता है ना, वो, अम, जब काफी सारे लोगों की आदत होती है और उसमें उनकी फॉल्ट नहीं होती है, वो जो मतलब बाकी लोग सिखाने वाले हैं ना, वो उनकी लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग की वजह से बाकी लोग भी लिमिटेड से रह जाते हैं। वो लोग प्रोफाइल को क्या करते हैं, इस तरह से कॉम्पोजिट देखते हैं, उनको ऐसे प्रोफाइल को स्प्लिट करके देखना और इंटरप्रीट करना बहुत सारे लोगों को नहीं आता। यहां पर अगर आप देखोगे तो दोस्तों क्या दिखेगा कि single prints सिर्फ इतना है और उनके हिसाब से वो करेक्ट है, ये single prints इतना है, और जो आज, आज अपन ने सीखा है तो उसके हिसाब से अगर आप देखो तो ये जो के के single prints हैं, यहां कहीं पे उसका मिड पॉइंट होगा, मिड पॉइंट क्रॉस हो गया तो ये फिल होना है, नेक्स्ट डे फिल हो गया, बल्ले बल्ले आगे निकल गए। अभी इसी चीज को दोस्तों अगर अपन लोग स्प्लिट कर दें इस तरह से, तो ये जो पूरा का पूरा single prints वाला एरिया है ना, रिजेक्शन वाला एरिया, ये पूरा एरिया हो जाता है। और ये जो पूरा एरिया हो जाता है तो इस पूरे एरिया का जब आप मिड पॉइंट लोगे तो यहां पर आपको ये जो नेक्स्ट डे 11 तारीख को जो मिड पॉइंट के पास से रिजेक्शन हुआ है और उसके बाद जो फॉल हुआ है वो आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो इसलिए दोस्तों प्रोफाइल जो है ना, मतलब उसमें जब भी आप लोग सिंगल्स देखो, single prints देखो, रिजेक्शन देखो, एक्सेस देखो, जो भी है, तो उसको कॉम्पोजिट और स्प्लिट दोनों करके देखना होता है। कॉम्पोजिट, अ, जो प्रोफाइल है वो आप लोग को शॉर्ट टर्म के सपोर्ट या रेजिस्टेंस देगी, और जो स्प्लिट प्रोफाइल है वो आप लोग को लॉन्ग टर्म के सपोर्ट या रेजिस्टेंस देगी। फॉर दिस, uh, टुडेज एग्जाम्पल। तो यहां पर अगर आप इसको ऐसे कॉम्पोजिट करके देखते हो तो यस मिड पॉइंट क्रॉस हो गया। नेक्स्ट डे जो ये एक्सेस थी या जो क्या बोल रहे थे इसका आज का नाम क्या ले रहे थे अपन लोग, single prints हैं, ये single prints इरेज हो गए। बट यही अगर आप इसको स्प्लिट करके देखो तो single prints जे से स्टार्ट हुए और यहां तक चल रहे हैं और इसका मिड पॉइंट यहां कहीं पर है, मार्केट अभी भी उसके नीचे है। नेक्स्ट डे मार्केट के बेरिश होने के चांसेस हैं। फिर नेक्स्ट डे जब उन्होंने मिड पॉइंट क्रॉस कर दिया, आफ्टरनून में फेल हुए, फिर उसके बाद तोड़ ताड़ के आगे निकल गए। This is just another variation of interpretation. दोनों तरह से कॉम्पोजिट और स्प्लिट दोनों तरीके से यूज करना होता है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, आठ फरवरी, ओके, हम्म, ये वाला यहां पे देखो दोस्तों, ये जो सिंगल प्रिंट है ना, दिस सिंगल प्रिंट इज, यहां पे इसका कहीं तो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट पे उसने देखो क्या किया, नेक्स्ट डे वो मिड पॉइंट तक पहुंचा, वहीं पर क्लोज हुआ। ठीक है, अब मिड पॉइंट के आसपास ही क्लोज हुआ है, तो अब this does not tell us anything, तो this does not tell us anything, तो अपन क्या करेंगे, कंफर्मेशन का वेट करेंगे। Next day market mid point के जरा सा ऊपर खुला, रिजेक्ट हो गया। अब अगर रिजेक्ट हो गया इसका मतलब कि यहां पे वही अपना फिफ्टी परसेंट रूल, ये जो single prints हैं इसके मिड पॉइंट पर कोई मिड पॉइंट को कोई डिफेंड करने की कोशिश कर रहा है, वाई मिड पॉइंट नहीं पता, ह्यूमन साइकोलॉजी है, बस फिफ्टी परसेंट का लेवल डिफेंड करना है कुछ भी करके। अच्छा, तो ये अभी एक्सेस बरकरार है। अब नेक्स्ट डे उसके बाद उन्होंने इसको फिर से इरेज करते हुए मतलब अटेम्प्ट किया फिर से, और अटेम्प्ट किया तो देखो ये फिफ्टी परसेंट के लेवल पे फिर से रिजेक्शन ले रहा है। क्या हो रहा है, मिड पॉइंट के लेवल पे एक्सेप्टेंस नहीं आ पा रहा। यहां पे ट्राई किया था, नेक्स्ट डे फेल हो गया, फिर उसके बाद ट्राई किया, फिर से रिजेक्ट हो गया, तो रिजेक्ट हो गया तो क्या हुआ, नेक्स्ट डे फिर से गैप डाउन। अब इस गैप डाउन के दोस्तों हजारों रीजन हो सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को सिर्फ इस चीज पे ध्यान ले जाना चाहता हूं कि ये जो सिंगल प्रिंट क्रिएट हुआ है, ऑपरेटर का एग्रेशन है, इसका जो मिड पॉइंट है वो तीन दिन से कंटिन्यूसली डिफेंड हो रहा है। Market is attempting failing, attempting failing. उसके बाद फिर फोर्थ डे को इवेंचुअली उन्होंने क्रॉस किया और फिर क्रॉस करके एक्सेप्ट किया। एक्सेप्ट मतलब कि वहां पर टाइम पास किया, पोजीशन बिल्ड की और अब निकल गए। ठीक है, तो दिस इज वन एग्जाम्पल। अठारह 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 अक्टूबर, ये मेरा फेवरेट एग्जाम्पल है। ये यहाँ पे सिंगल प्रिंट कॉम्पोजिट का। अब दोस्तों यहाँ पे आ, मैं आप लोगों से वही क्वेश्चन पूछता हूं जो लगभग बीस मिनट पहले पूछा था। The fact that this single print was not erased, इसका क्या मतलब होगा? फैक्ट दैट कि यहां पर जो सेलर का, ऑपरेटर का, इंस्टीट्यूशन का, बड़े लोगों का एग्रेशन था, वो एरिया रिविजिट नहीं हुआ, तो इसका मतलब क्या है? Lower prices are being accepted. मतलब कि ये जो क्विक रिजेक्शन है, this is being accepted. In other words this is like a tail which has been confirmed. In other words this is like an axis which has been confirmed.
और अगर एक्सेस कंफर्म हो जाती है दोस्तों तो वो लॉन्ग टर्म के लिए हो जाती है। तो आप लोग अपने राइटिंग मटेरियल के साथ रेडी हो, इस चीज को लिख लो। सो, अगर single prints का एरिया रिविजिट नहीं हो रहा है, it becomes long term excess. तो दोस्तों यहां पर ये जो single print है ना, मार्केट नेक्स्ट डे उसके नीचे ही रह गया। देखो उसने अटेम्प्ट किया, ये वन टीपीओ चलता है because that may be subjective to the TPO size. हो सकता है किसी टीपीओ साइज में वो यहां तक पहुंचा हो, इतना चलता है। बट the fact that कि वो इसके अंदर एंटर नहीं किया, यहां पर रेजिस्टेंस ले लिया, this makes the market bearish for a long period of time. और लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम तो देख लो दोस्तों, फिर उसके बाद फिर मार्केट रुका नहीं है, फिर भागता ही गया, भागता ही गया, भागता ही गया है। तो ये दोस्तों पावर होती है single prints की। अच्छा, अब ये सारे <laughs> आ, ये सोनम गुप्ता बे, बेवफा, ये कितने लोगों को याद है? सो, ठीक है, एक तो कोई तो एक दस रुपए का नोट चला था, इसमें किसी ने लिखा था सोनम गुप्ता बेवफा, इसमें बहुत तगड़ा मीम बना था। यस, मूवी भी बनी थी इस पे। हाँ, मतलब ये एक्चुअली वो जब मूवी मुझे बाद में पता चला कि इस पे मूवी भी बन गई है, बट एक्चुअली मैं किसी पे तो किसी ने दस रुपए के नोट पे ये लिखा हुआ था कि सोनम गुप्ता बेवफा है। सो, ये क्यों लिखा हुआ है बेसिकली वो इसलिए because uh, जो सिंगल्स है ना उनमें से एक धोखेबाज सिंगल होता है, एंड that धोखेबाज सिंगल is B का सिंगल। और बी पीरियड में जो सिंगल्स बनते हैं ना वो धोखेबाज होते हैं, they are deceiving. सो ये अभी क्या हुआ ना कि जनरली मार्केट में क्या हो रहा है कि क्या होता है रादर कि जो बी पीरियड है उसमें सिंगल्स रेयरली बनते हैं, रेयरली बनते हैं, बट रिसेंट टाइम्स में इनका इनकी जो अपीयरेंस है ना वो फ्रीक्वेंट हो गई है। तो this is subjective to dynamic market conditions. Market condition change होती हैं और अपना मार्केट अभी क्या है कि थोड़ा इमोशंस के point of view, point of view से अनस्टेबल है। Lot of people are sceptical कि इतना ऊपर चढ़ गया यार, ये कब तक चढ़ता जाएगा, this that. बहुत सारे लोग ने ऑलरेडी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करना स्टार्ट कर दिया कि जैसे इलेक्शन का बबल फूटेगा ये मार्केट धड़ाम से गिरेगा, तो इमोशनल अनस्टेबिलिटी सी थोड़ी सी आ गई है। तो उसकी वजह से क्या है कि खुलते ही मार्केट में, मार्केट जब भी खुलता है ना उसमें अर्ली मॉर्निंग में ही ऑपरेटर एक बड़ी पोजीशन क्रिएट करने की कोशिश करता है, या फिर कि जो मास साइकोलॉजी है रिटेलर्स की वो एक डायरेक्शन में मार्केट को ले जाने की कोशिश करते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि बी पीरियड में सिंगल्स क्रिएट होते हैं। अब वो बी पीरियड के जो सिंगल्स हैं, सिंस वो बेवफा से होते हैं, तो वो डायरेक्शनल कन्विक्शन को स्ट्रॉन्ग करने के बजाय दे बिकम द टारगेट, उनका रोल रिवर्स हो जाता है। तो इसके मैं आप लोग को एग्जांपल्स देता हूं और ये डेट्स फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं अब डायरेक्टली आप लोग को दिखा देता हूं। जैसे ये रहे, ये रहा बी का सिंगल। सिंगल का काम क्या होता है? स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन। लेकिन नेक्स्ट डे मार्केट पलट के बी के सिंगल्स को इरेज कर दिया। ये तो सर एक एग्जांपल हुआ, आगे देखते हैं।
ये रहे बी के सिंगल्स, बी के सिंगल्स मतलब सिंगल्स मतलब स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन, अभी पूरे सेशन में यही तो एस्टेब्लिश किया है। लेकिन ये बी के सिंगल्स यार ये तो इमोशनल सा कुछ हो गया हिसाब किताब। नेक्स्ट डे अटेम्प्ट किया, हाफ प्राइस को क्रॉस किया और थर्ड डे फोर्थ डे में पूरा इरेज कर दिया। और देखते हैं, ये रहे बी के सिंगल्स, इतना बड़ा सेल ऑफ हुआ था तो ये इतना बड़ा सेल ऑफ मतलब कि स्ट्रॉन्ग डायरेक्शनल कन्विक्शन को रिप्रेजेंट करना था, बट द फैक्ट दैट कि जो ये सेलिंग थी वो बाद में स्मार्ट मनी आई, अर्लियर सेलिंग जो थी वो इमोशनल सेलिंग टाइप्स थी, लेगार्ड्स की सेलिंग थी, शीप्स की सेलिंग थी, तो this made the structure weak, और स्ट्रक्चर वीक तो ज्यादा कंटिन्यू नहीं कर पाया और बहुत जल्दी पलट गया। और दिखाते हैं दोस्तों बी के सिंगल्स, ये रहे जैसे single prints मतलब कि स्मार्ट मनी का रिजेक्शन, लेकिन ये स्मार्ट मनी नहीं है, ये बेवफा मनी है, और बेवफा मनी है इसका मतलब यहाँ पे पोपट है, कुछ तो गड़बड़ है दया, और मार्केट पलट गया। और देखते हैं दोस्तों, ये रिसेंटली ना बहुत फ्रीक्वेंटली हो रहा है, अदरवाइज जनरली नहीं होता ऐसा। Market will take some time to you know clear this. अब जैसे ये बी वाला सिंगल है, ये क्लियर नहीं हुआ है अभी तक, यहां वाला उसके एक दिन पहले वाला था, तो मार्केट जस्ट नीचे तक उसके खुला, बी के सिंगल्स को इरेज किया और पलट गया, रिवर्स हो गया मतलब ऊपर की तरफ। और दिखाता हूं दोस्तों, ये जैसे बी के सिंगल्स, तो बी के सिंगल्स अनस्टेबल मार्केट, तीन दिन ऊपर रह के फिर एकदम धड़ाम से गिरा और फिर गिरता ही चला गया। तो ये बी के जो सिंगल्स हैं इनको दोस्तों आप लोग ट्रस्ट नहीं करेंगे, in fact they act opposite. फिर ये तेरह तारीख, तेरह फरवरी 2023, तो ये बी का सिंगल, ये बी का सिंगल है तो मतलब single prints denote what, smart money का एग्रेशन, बट बी का सिंगल नहीं, ये बेवफा सिंगल है, तो इसलिए बी फॉर बेवफा वैसे टाइप्स। बस ये एक कैच रहता है दोस्तों, और बाकी जो भी है बी के अलावा जो कुछ भी है ना उसको आप लोग प्रॉपर सिंगल्स यानी कि स्मार्ट मनी के रिजेक्शन की तरह ट्रीट करके और अपना जो मार्केट कॉन्टेक्स्ट है वो बिल्ड कर सकते हो। Hey welcome back. I hope दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा और कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला होगा। अब दोस्तों एक वेरी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, दो रीजन की वजह से दोस्तों मैं आप लोग को अपने टेलीग्राम चैनल पे इनवाइट करना चाहता हूं, जिसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पहला रीजन ये कि ये जो आप लोगों ने अभी वीडियो देखा है ना, ये एक लाइव सेशन की रिकॉर्डिंग देखी है और वो सेशन मेरे चैनल पर रेगुलरली होते रहते हैं। एंड I am sure आप सभी लोगों को पता है कि लाइव सेशन अटेंड करने का क्या फायदा होता है, बिकॉज आप अपने डाउट्स वहां पर लाइव मेरे से पूछ सकते हैं। सेकंड चीज दोस्तों, जो भी आप लोग market profile and order flow में सीखोगे उसको लाइव मार्केट में कैसे अप्लाई करना है और उसकी हेल्प से मार्केट को कैसे डिकोड करना है, उसके लिए जो लाइव इंट्राडे अपडेट्स होते हैं bank nifty के, मैं हर दिन अपने टेलीग्राम चैनल पे देता हूं। उनसे I am sure आपको बहुत सीखने को मिलेगा और इसी तरह से आप मुझे सेवा का मौका देते रहें। जय श्री राम।